हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot एक्सपर्ट ट्रिपल सिक्स पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक मंथली रीडिंग करने जा रहे हैं और मैंने ज़ोडिएक साइन लिया है ARIES. ARIES यानी Mesh Rashi वालों के लिए आने वाले October में, यानी कि स्टार्ट होने वाला है October, तो उसमें लव लाइफ में क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं और प्रोफेशनल लाइफ उनकी कैसे रहेगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। रीडिंग में जाने से पहले एक छोटी सी जानकारी, अगर आप आपका दिल किसी और के लिए धड़कता है तो उसका इलाज आपको इंस्टाग्राम पे मिलेगा, ठीक है। तो फॉलो कीजिए मुझे इंस्टाग्राम पे और वहाँ पे छोटी छोटी रील्स में आपकी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आप मेरी यूट्यूब पे स्टोरीज़ देख सकते हैं, शॉर्ट्स देख सकते हैं और हाँ, ये वीडियोस तो आपके लिए है ही, ठीक है। रीडिंग में जाने से पहले एक और जानकारी मैं देना चाहती हूँ। अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो बहुत ही कम चार्जेस पे मैं करती हूँ, ठीक है। अगर कहीं और ट्राई करेंगे तो ऐसे कम चार्जेस नहीं मिलेंगे। मैं फुल रीडिंग इन जो जो चार्जेस मैं लेती हूँ उसमें फुल रीडिंग मिलेगी और नियरेस्ट फ्यूचर भी आपका देती हूँ, ठीक है। इंडिया से बाहर भी हैं तो बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस है, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके मेरा एक नंबर है, व्हाट्सअप नंबर, वहीं पे मुझे मैसेज करना है, ठीक है। कॉल मत कीजिएगा, कॉल कोई अटेंड नहीं करेगा आपका, ठीक है। ये छोटी सी जानकारी थी, चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की रीडिंग है जो वो ARIES वालों के लिए, ARIES यानी Mesh Rashi। ऑल राइट, डेक शफल कर लेती हूँ आपकी। Mesh Rashi, October, love life, news guide कीजिए। Mesh Rashi के दिलो दिमाग में क्या चल रहा है इन दिनों अपनी लव लाइफ को लेकर, चलिए चेक कर लेते हैं। आपकी डेक शफल हो चुकी है और आपके दिलो दिमाग में क्या चल रहा है, तो आपको किसी को स्टॉक कर रहे हैं, किसी का पीछा कर रहे हैं, जासूसी। हम्म देखिए यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल्स, मुझे ऐसा लगता है कि आप किसी बात से बहुत ज़्यादा चुप हैं, ठीक है, और ये चुप्पी आपको अंदर से कुछ करने के लिए कह रही है, यानी कि आप जासूसी जो कर रहे हैं, किसी पे ट्रस्ट इश्यूज़ हैं या किसी के प्रति बहुत कोल्ड बिहेवियर है, इसके कारण है, ठीक है। आप में बहुत ज़्यादा मतलब मैं से आ, कहते हैं ना कि आपको किसी चीज़ के बारे में ट्रस्ट नहीं हो रहा, ठीक है, अपने पार्टनर पे, ठीक है। मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं आप, ठीक है, और अनमेरिड मैरिड सब के लिए ओपन है मेरी रीडिंग्स, आप देख सकते हैं, आपसे मैच होगी, ठीक है। लेकिन जनरल रीडिंग है, इसलिए आप सभी ARIES वाले जो अपनी सिचुएशन में जितना फिट हो उतना ही लीजिएगा, आप ज़बरदस्ती फिट करने की कोशिश मत कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आप किसी बात को जानने की इच्छा है, आप स्टॉक कर रहे हैं अपने पार्टनर को, शायद हो सकता है लिटरली जासूसी कर रहे हैं, ठीक है। तो कुछ ना कुछ ट्रस्ट इश्यूज़ है आप दोनों में। चलिए देखते हैं और क्या आता है। यूनिवर्स गाइड कीजिए। ARIES, Mesh Rashi, love life, October, क्या चल रहा है माइंड में? लवर्स, आपके पास चॉइसेस हैं डेफिनेटली, और आप डेफिनेटली किसी के स्पाउस भी मुझे यहाँ पे लग रहे हैं, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है आ, बात थर्ड पार्टी सिचुएशन की हो सकती है, आप किसी और को पसंद करते हो लेकिन आप ऑलरेडी मैरिड हैं, ऐसी वाली समस्या हो सकती है, ठीक है। एक्स्ट्रा अफेयर, गाइस, और देखते हैं एक बार।
वाह, कोई विश आप पूरी करना चाहते हो अपने पार्टनर के साथ और बहुत ही स्लो एनर्जी में हो, लेकिन आओगे श्योर, ठीक है। श्योर, बिल्कुल श्योरिटी है आपके कार्ड्स में और आप अपनी कोई विश पूरी करना चाहते हो, ठीक है, इनके अपने पार्टनर के साथ, ठीक है। ये आपकी एनर्जी हो गई, यानी कि आपके दिलो दिमाग की बात हो गई। अब मैं चलती हूँ आपके पार्टनर के पास, ठीक है, उनकी क्या एनर्जी रहेगी October में आपके लिए, ठीक है। तो एनर्जी ले लेते हैं हम, energy oracle. All right, ARIES के पार्टनर की एनर्जी बताइए यूनिवर्स, October माह लव लाइफ। ARIES के पार्टनर की energy anxiety, first chakra archangel Chamuel, Michael sorry community, और यहाँ पे देखिए बॉटम में विक्ट्री। देखिए आपके जो पार्टनर है वो कहीं ना कहीं कुछ गलती कर बैठे हैं जिसके कारण वो एनजाइटी में है, कुछ डर लग रहा है, कुछ तूफान आने वाला है, उससे घबराहट हो रही है इनको, ठीक है। कुछ ना कुछ ऐसी गलती है जो आपसे छुपा रहे हैं, या फिर हो सकता है कि इनसे लिटरली कोई गलती हुई है, ठीक है। कुछ ना कुछ ऐसा है जो कि आपको बताना नहीं चाहते और इनको एहसास हो रहा है कि कुछ गलती हुई है, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट चक्रा आर्कएंजल माइकल का कार्ड है, डेफिनेटली ये आपके साथ मतलब स्टेबिलिटी चाहते हैं, रिलेशनशिप को या तो दोबारा स्टेबल करना चाहते हैं, अनस्टेबल मुझे यहाँ पे लग रही है चीज़ें, ठीक है। ये कम्युनिटी का कार्ड मुझे बता रहा है कि अभी तक ये आपको बिल्कुल लाइटली ले रहे थे, अब लेकिन सीरियस लेना चाहते हैं, ठीक है। कुछ गलती के चलते इनको एहसास हो रहा है कि यस आपके साथ अब आगे बढ़ना है, ठीक है। तो गलती का एहसास पाके आपके साथ स्टेबिलिटी चाहते हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं। और यहाँ पे विक्ट्री का कार्ड है, यस आपके साथ विक्ट्री देखते हैं, ठीक है। चलिए टैरो से भी देख लेते हैं और क्या है। देखिए टाइम पे अगर कोई गलती पता चलती है तो उसको रियलाइज़ करना बहुत बड़ी बात है, उसको रियलाइज़ करके उसको सही सुधारें, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात है। कोई गलती का एहसास करके उसको ठीक करना चाहता है तो उस, आ, ये कोई गलत बात नहीं है, ठीक है। चलिए देखते हैं और क्या है इनकी एनर्जी। ARIES के पार्टनर की एनर्जी बताइए यूनिवर्स, October माह लव लाइफ। ARIES के रिलेशनशिप को कैसे देख रहे हैं ये पार्टनर? दी हैंगमैन। ARIES के प्रति फीलिंग्स क्या हैं? एक कार्ड मेरे पास आया था, फोर ऑफ सॉर्ड्स। एक्शन क्या लेंगे October में? एम्प्रेस। चाहते क्या हैं ARIES से, चाहते क्या हैं? टू ऑफ कप्स, वाओ। <laughs> देखिए जैसे कि मैंने कहा कोई बदल रहा है आपके लिए, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि आप जिनके बारे में पूछ रहे हैं वो या तो आपसे शादीशुदा हैं या फिर ये आपके साथ शादी करना चाहते हैं, ठीक है। ओवरऑल विक्ट्री चाहते हैं आपके साथ आपके कनेक्शन में, तो ये पार्टनरशिप और ये विक्ट्री या सेलिब्रेशन करना चाहते हैं। तो ये आपके साथ October में बहुत सारे फेस्टिवल सीजन आ रहे हैं, तो मुझे लगता है सेलिब्रेशन आपका बहुत धूमधाम से होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि इनमें कुछ बदलाव आ रहा है। ये जैसे कहता है, जैसे मैं अभी बता रही थी आपको कि इनको रियलाइज़ हो रहा है कि कुछ गलती इनसे हुई है, ठीक है। तो रियलाइज़ करके अपने आप को हील कर रहे हैं कि अब मैं ऐसी गलती नहीं करूँगा या करूँगी, ठीक है। तो ये अपने आप को हील करके आपके साथ दोबारा फ्री होके रहना चाहते हैं, आपके साथ प्यार दिखाना चाहते हैं, चाहते हैं कि आप इनको मतलब खुशियाँ दें, ठीक है। ये प्रेगनेंसी का कार्ड भी होता है, तो बहुत से लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप हो सकता है कि आप कोई गुड न्यूज़ दें अपने पार्टनर को, ठीक है। तो गुड न्यूज़ भी काफ़ी अच्छे तरीके से और काफ़ी अच्छी होगी, ठीक है, आपके लिए। लेकिन आप क्या है कि फेस्टिवल सीज़न चलेगा October में, तो बहुत सारी आपको भरपूर मिठाइयाँ और गुड न्यूज़ वैसे ही आने वाली है, ठीक है। <laughs> तो मुझे ऐसा लगता है कि ये वाली जो गुड न्यूज़ है वो बहुत से लोगों के लिए नहीं भी होगी, लेकिन आपको क्या है कि खुशियाँ मिलने वाली है, ठीक है। इनके जो ये रिलेशनशिप में बहुत हैंग पड़े थे, यानी कि बहुत बदलाव से गुजर रहे थे, तो पॉज लिया हुआ था, ठीक है। और आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं, आपके लिए हील होना चाहते हैं, फिर आपके पास आना चाहते हैं, या अपनी स्टक एनर्जी से बाहर आना चाहते हैं। आपके लिए एक्शन क्या होंगे, तो आपके साथ इनकी खुशियाँ जुड़ी हुई है, ये एक्शन होंगे और इसके लिए कुछ भी करेंगे। और डेफिनेटली चाहते क्या हैं, यस, ये आपसे प्यार चाहते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं आपकी क्या एनर्जी है ARIES, आप क्या कर रहे हैं October में। ARIES की एनर्जी बताइए व्यूअर्स, अपनी लव लाइफ को लेके क्या सोच रहे हैं, ARIES की एनर्जी बताइए। ऑलराइट, इनडिसीजन एंड वे, और यहाँ पे बैलेंस। देखिए मुझे ऐसा लगता है कि जो भी सिचुएशन है आप लोगों की, आ, मुझे बहुत बड़ी प्रॉब्लम आपके इर्द गिर्द नहीं लग रही है, लेकिन जो भी सिचुएशन है उसमें आप बैलेंस क्रिएट करेंगे, ठीक है। एक मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपके मतलब कुछ बातें आपने मतलब दिल से देखी है कि यस, ये, ये रिलेशनशिप में ये बातें बिल्कुल सच है जो आपने आंखों से देखी, कुछ क्लियरिटी के साथ आप कुछ फील कर पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए सिक्स चक्र का कार्ड, कुछ चैनल मैसेज, मतलब आपको क्या है ऊपर वाला कुछ बताना चाहता है, कुछ दिखाना चाहता है, असलियत दिखाना चाहता है, मुझे ऐसा लग रहा है, और वो आप देख चुके हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप इनडिसीजन में हैं, लेकिन डिसीजन लेने के लिए आपको बहुत कुछ मतलब आ, कहते हैं ना कि दिशा निर्देश मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपनी पर्सनल लाइफ से बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं है, लेकिन कोई ना कोई डिसीजन आपको लेना पड़ेगा जिसके कारण आप बैलेंस फील करेंगे, ठीक है। मतलब डिसीजन लेके आगे बढ़ेंगे। इवन आप अभी भी सेटिस्फाई नहीं है अपनी पर्सनल लाइफ से, आपको ये लगता है दुनिया में बहुत कुछ और भी अच्छा है, ठीक है। अगर ये फैमिली को या फिर फैमिली के बारे में नहीं सोचा जाए तो बहुत कुछ और भी अच्छा है। तो एक चीज़ अगर उन्नीस बीस रह भी जाती है तो कोई बात नहीं। तो ऐसे एनर्जी आपकी है, लेकिन आप सेटिस्फाई नहीं लग रहे, आपको बाहरी दुनिया से ज़्यादा लगाव है, अंदर की दुनिया यानी कि आपकी जो पर्सनल लाइफ है वो ज़्यादा हील मुझे यहाँ पे नहीं लग रही, ठीक है। लेकिन फिर भी इन डिसीजन में होकर भी आप इस रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना चाहते हैं, आपके पार्टनर के साथ सेलिब्रेट करने की सोच रहे हैं। और देखिए बैलेंस क्रिएट करेंगे, यानी कि चीज़ें आपकी अनबैलेंस है, मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, आपकी तरफ से, आपके पार्टनर की तरफ से, दोनों तरफ से गलतियाँ दोनों तरफ से होती है, एक तरफ से नहीं। तो मुझे ऐसा लग रहा है अनबैलेंस जो आपकी ज़िंदगी में हो रहा है वो उसमें बैलेंस लाने का काम आप ही करेंगे, ठीक है। तो ARIES थोड़ा सा मन बनाइए, अपनी चीज़ें जो अनबैलेंस है उसको फिट कीजिए और डेफिनेटली बैलेंस आएगा तो यस प्यार भी डेफिनेटली आएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको चेंज होने की ज़रूरत है, आपके पार्टनर को भी चेंज होने की ज़रूरत है, जो कि वो रियलाइज़ कर रहे हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं आप क्या सोच रहे हैं। और इस रिलेशनशिप को ARIES अपने पार्टनर के बारे में किस तरह से सोच रहे हैं, इस रिलेशनशिप को किस तरह से देख रहे हैं। Nine of cups, wow. Feelings क्या हैं ARIES के अपने पार्टनर के लिए? नाइट ऑफ सॉर्ड्स, एक्शन क्या लेंगे?
फोर ऑफ कप्स और चाहते क्या हैं अपने पार्टनर से? टेन ऑफ कप्स यस आप जो है सेटलमेंट चाहते हैं, ठीक है? जैसे कि मैंने कहा कि आप समझौता कर लेंगे, बैलेंस क्रिएट कर जाएँगे, तो ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है कि हालाँकि आपके एक्शन ऐसे होंगे कि थोड़े से बोरिंग, लेकिन आप एक्शन लेने के लिए तैयार हैं। फीलिंग्स में ही आ रहा है कि आप एक्शन लेंगे, अपनी कोई विश पूरी करेंगे, ठीक है? और कहीं ना कहीं ये जो आपकी शादी है या जो कमिटमेंट है आपका, वो डेफिनेटली आप चाहते हैं कि उनकी तरफ से आए, ठीक है? तो खुशियाँ उनकी तरफ से आए, आपके पार्टनर की तरफ से आए, चाहते हैं कि आपको वो प्यार दें, आपके साथ सेटल हों, आपकी घर गृहस्थी में उनका हाथ हो, इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। अदरवाइज़ आप थोड़े से बोरिंग लग रहा है आपको, ठीक है? जैसे कि मैंने कहा कि आप अनसेटिस्फाई हैं अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर, ठीक है? तो ऐसी अनसेटिस्फाई लाइफ में आप चाहते हो कि आपके पार्टनर कुछ कुछ लव ऐड करें, ठीक है? तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर की तरफ से वो लव ऐड होगा और डेफिनेटली आप सेलिब्रेट करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है? तो जो आप चाहते हो अपने पार्टनर की तरफ से वो वो ही करेंगे, आपको करने की ज़रूरत नहीं। आप सिर्फ ये इस तरह से रेडी रहिए कि आपको बैलेंस क्रिएट करना है, यानी कि साथ साथ चलना है। इस तरह से मुझे आपकी एनर्जी लग रही है। आपसे जितना मैच करे उतना ही लीजिएगा, लेकिन पर्सनल लाइफ आपकी खुशियों में भरी होगी October में। कोई भी अगर अनबैलेंस है तो भी वो आप बैलेंस कर लेंगे दोनों मिलके, ठीक है? ऐसे मुझे यहाँ पे दिख रही है। चलिए आपकी प्रोफेशनल लाइफ को चेक कर लेती हूँ। ऑल राइट, हाय ARIES, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में क्या चीज़ें होगी, क्या चेंज आ रहे हैं, देख लेते हैं। आपकी एनर्जीज October के लिए डोर टू रोमांस, वाओ। ARIES की career साइड से क्या पॉसिबिलिटीज़ है, प्रोफेशनल लाइफ कैसी रहेगी, यूनिवर्स गाइड कीजिए। ARIES की एनर्जी बताइए, October माह प्रोफेशनल लाइफ। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या एनर्जीज रहेगी आपकी। देखिए, the thinking man, rest and reservation, broken heart और हार्ट चक्र, यानी कि फोर्थ फोर्थ चक्र आर्केंजल राफेल, और यहाँ पे है स्ट्रेंथ। देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप हम की अपनी कुछ सच बात बताना चाहते हैं। ये आपकी प्रोफेशनल लाइफ की बात कर रही हूँ, लेकिन आप कुछ ना कुछ दिल की बात कहना चाहते हैं या फिर कुछ करना चाहते हैं, हिम्मत तो रख के कुछ सच्ची बात करना चाहते हैं, ठीक है। आपके मन में है कुछ कहने की, कुछ करने की, ठीक है। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके इर्द गिर्द कोई ऐसा इंसान है जो कि आपको सपोर्ट कर रहा है या फिर आपको राय दे रहा है, ठीक है। लेकिन आप हैं रेस्ट एंड रिजुवेशन में, यानी कि आप किसी बात को जो पास्ट में थी उसको हील कर रहे हैं धीरे धीरे। जो पास्ट था आपका, यानी कि कुछ चीज़ें चल नहीं रही थी, आपका वर्क स्टार्ट नहीं हुआ था, या बिज़नेस करे तो उसमें लॉस जा रहा था, जॉब नहीं मिल रही थी, आप एक स्टेबल career साइड से नहीं थे, तो डेफिनेटली वो स्टेबिलिटी मैं देख पा रही हूँ। और कहीं ना कहीं आपकी बातचीत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। October में आप जो बात करोगे उसका असर दुनिया पे रहेगा, ठीक है। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके हार्ट ब्रेक यानी कि आपने लॉसेस फेस किए हैं तो उसकी भरपाई होने वाली है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि और नहीं तो कुछ बैलेंस ज़रूर आएगा, ठीक है। आप ताकत और हिम्मत रख के इतना तो कर ही लेंगे कि यस, अपनी जो अपनी जो मतलब जैसे कहते हैं ना कि जो एवरेज जो एवरेज जो निकालते हैं आप अपनी career साइड से, वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। मुझे लग रहा है कि हार्ट चक्र का कार्ड है यहाँ पे, डेफिनेटली दिल से जुड़ी हुई कोई ना कोई बात आपके career साइड से आ सकती है। हो सकता है कि मनपसंद जॉब हो हो सकता है कि career साइड से कोई नई अपॉर्चुनिटी आपके पास आए, कोई नई शुरुआत देख पा रही हूँ, ठीक है। तो हिम्मत और ताकत रख के अगर कोई कॉन्टैक्ट आता है तो उसे बिल्कुल ले लीजिए आप, ठीक है। हिम्मत और ताकत तो रखनी पड़ेगी। इसके अलावा आप मेडिटेट करेंगे तो डेफिनेटली आपको मेडिटेशन या योगा बहुत इन दिनों करना चाहिए, क्योंकि आपका फोकस एक पर्टिकुलर चीज़ पे नहीं रहता, आप भटकते हैं, आपका मन जो है बार बार भटकता है, किसी एक चीज़ पे फोकस नहीं होता, कभी सोचता है ये कर लूँ, कभी ये सोचता है ये कर लूँ, तो ऐसे में जो फोकस नहीं है किसी चीज़ पे आपका, तो उसमें आपको मेडिटेशन बहुत काम में आएगा। और डेफिनेटली कोई ना कोई जो आपकी राय देगा, आपके पार्टनर हो सकते हैं, आपके दोस्त हो सकते हैं, बहुत गहरे दोस्त हो सकते हैं, तो उनकी राय आपको लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। चलिए और देखते हैं आपके लिए क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। यूनिवर्स गाइड कीजिए ARIES राशि के लिए क्या पॉसिबिलिटीज़ है career साइड से। ARIES, टेन ऑफ सॉर्ड्स, जैसे कि मैंने कहा कोई ना कोई लॉसेज आप फेस कर रहे हैं, ठीक है, उससे हील हो रहे हैं। टेम्परेंस, बैलेंस की बात अभी मैंने कही थी आपको, ठीक है। स्ट्रेंथ, अगेन स्ट्रेंथ का कार्ड दो बार आया, कुछ सच्ची बात आपको करनी है, ठीक है। देखिए अभी तक अगर कुछ मैनिपुलेट कर रहे हैं किसी चीज़ में आप झूठ बोल के आगे बढ़ना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है, ठीक है। देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो सच्चाई के साथ करनी चाहिए हमें, ठीक है। तो career साइड में आप सच बोल के सब कुछ कीजिए, आपके लिए डेफिनेटली पेज ऑफ पेंटिकल्स है यहाँ पे और टू ऑफ पेंटिकल्स है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि चीज़ें वर्कआउट होगी लेकिन बहुत स्लो एनर्जी में। एट ऑफ पेंटिकल्स आते आते बहुत टाइम लग जाएगा, यानी कि आप, आपको हिम्मत और ताकत रख के बहुत ज़्यादा अपने एक्शन ओरिएंटेड रहना है, दिन रात बहुत बहुत हिम्मत और ताकत रखनी पड़ेगी, हार्ड वर्क करना पड़ेगा। ये जो लॉस हुआ है आपको, यानी कि career साइड से अगर आप लॉस फेस कर रहे हैं, किसी चीज़ का एंड करके दूसरा चीज़ स्टार्ट करना चाहते हैं, तो ये एंडिंग्स आपको जो है बैलेंस कर देगी, ठीक है। कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हैं तो हिम्मत और ताकत रख के कर लीजिए, ठीक है। जो पास्ट था आपका जिसमें लॉस हो रहा था उस चीज़ को पकड़े मत बैठिए, ठीक है। जो जा रहा है लेट गो करिए उसको, ठीक है। आप हिम्मत और ताकत रखेंगे तो आपको आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलेगी, हील होंगे आप और बैलेंस क्रिएट आएगा, ठीक है। इनिशिएट करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे दिख रहा है कि आप खुद होके कुछ नया स्टार्ट कर रहे हैं तो वो स्टार्टिंग में हो सकता है कि आपको अनबैलेंस लगे, ठीक है। चीज़ें आपके फेवर में नहीं होगी, जगलिंग चलेगी माइंड में, ठीक है। लेकिन अधिकतर ऐसा होता है कि हम जिस चीज़ के बारे में सोच नहीं पाते वही बातें वर्कआउट हो जाती है, ठीक है। तो ऐसे में आपको थोड़ा सा धैर्य रख के चलना पड़ेगा, आपकी चीज़ें वर्कआउट होगी, जो भी आप इनिशिएट करेंगे, जो नया काम कर रहे हैं उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन वो चीज़ें हार्डवर्क मांग रही है, ठीक है, आपका एक्सपीरियंस मांग रही है। तो वो चीज़ मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि यस आप थोड़े दिन बाद करेंगे कुछ, लेकिन जो आपके एनर्जी है वो बैलेंस कब होगी, कुछ दिनों बाद। आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है। स्टार्टिंग हो गई लेकिन स्टार्ट होते हुए भी कोई चीज़ वर्कआउट नहीं होगी, टाइम लेगी, ठीक है। तो ऐसे में आपको थोड़ा सा धैर्य रखना है और डेफिनेटली जो जो पास्ट को छोड़ा है उसको भी छोड़ दीजिए और नया जो चल रहा है उस पर फोकस कीजिए, ठीक है? ये मत सोचिए कि ये भी वर्कआउट नहीं होगा, ऐसा मत सोचिए। चीज़ें वर्कआउट तभी होती है जब आप उसमें हंड्रेड परसेंट लगाते हैं, ठीक है? तो ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप ओवरऑल डेफिनेटली आपको October माह में बहुत कुछ अच्छा नहीं, लेकिन चीज़ें बैलेंस होती हुई नज़र आएगी और आगे तक के लिए आपको एक, जैसे कहते हैं ना, लेसन लर्न करने, वो चीज़ें मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है? तो जितना आपसे मैच करें उतना ही लीजिएगा, क्योंकि ARIES वालों के लिए जनरल राशि है, ठीक है, जनरल रीडिंग है, ठीक है? इसके अलावा अगर आप मेरी वीडियो का वेट करेंगे तो मैं नेक्स्ट टाइम ज़रूर मिलूँगी guys. Thank you so much, bye bye.